हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। और class twelfth chemistry NCERT chapter four में आज का टॉपिक है अभिक्रिया की अणुसंख्यता। साथ में स्टूडेंट हम चर्चा करेंगे अभिक्रिया की कोटि और अणुसंख्यता में अंतर। तो इस वीडियो के माध्यम से दो चीज़ प्रमुख यहाँ पर चर्चा होने वाला है, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। और थोड़ा सा प्यारे भाइयों, ये चीज़ें जो है प्रायोगिक तौर पर हम देख सकते हैं, मान सकते हैं। जो अभिक्रियाएं हैं स्टूडेंट, इसको अध्ययन करने के लिए हम इन इन चीज़ों का पढ़ाई करते हैं। ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा, क्योंकि स्टूडेंट जब आपको पता है कि जैसे मान लीजिए एक बीकर आपने लिया और बीकर में दो पदार्थ मिला दिया, दो अभिकारक मिला दिया, तो वहाँ पर उसके अणु या परमाणुओं की संख्या आप देख नहीं पाते हैं, कभी भी आप देख नहीं पाते हैं, कैलकुलेट कर पाते हैं, ये हम मानते हैं प्रायोगिक तौर पर। लेकिन ये सब अध्ययन करने के लिए हम यहाँ पर थोड़ा सा फार्मूले के तौर पर मानते हैं कि इसके एक अणु है, दो अणु है, उसी के आधार पर यहाँ पर परिभाषा समझेंगे। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। अभिक्रिया की अणुसंख्यता। अभिक्रिया की अणुसंख्यता समझिएगा, अणुओं की संख्या अणुसंख्यता, इसका विच्छेद कीजिए अणुसंख्यता का, तो अणुओं की संख्या कुल मिलाकर कोई भी अभिक्रिया संपन्न हो रही है उसमें कितने अणु भाग ले रहे हैं उसकी संख्या ही अभिक्रिया की अणुसंख्यता कहलाती है। यानी किसी अभिक्रिया में संपन्न होने के लिए, यानी रासायनिक अभिक्रिया संपन्न होने के लिए आरंभिक पद में भाग लेने वाले अणुओं की संख्या अभिक्रिया की अणुसंख्यता कहलाती है। जितने भी जो अभिकारक हैं भाग ले रहे हैं उसकी वो अणुसंख्यता कहलाएगी। एग्जाम्पल के माध्यम से समझेंगे। जैसे स्टूडेंट हम यहाँ पर आपको दे रहे हैं एच टू ओ टू, ये अभिक्रिया संपन्न होता है और टूट कर प्यारे भाइयों ये आपका एच टू ओ बनाता है और प्लस नवजात ऑक्सीजन बाहर हो जाता है, मंद गति से संपन्न होता है। अब इसमें आप बताओगे कि किस प्रकार की कोटि की अभिक्रिया है, तो सॉरी किस मतलब अणुसंख्यता कितनी है। हालांकि ये प्रथम कोटि है, कोई दिक्कत नहीं, कोटि की बात करेंगे तो प्रथम कोटि है, लेकिन यहाँ पर स्टूडेंट मैं आपसे कह रहा हूँ कि कितने अणु भाग ले रहे हैं, तो ये H two O two hydrogen peroxide के कितने अणु भाग ले रहे हैं, एक अणु भाग ले रहे हैं, तो ये जो अभिक्रिया है एक अणु का अभिक्रिया कहलाएगी। ठीक है, अणुसंख्यता अणुओं की संख्या। ओके, इतना क्लियर। इसके बाद हम एग्जाम्पल के तौर पर स्टूडेंट यदि कह दें आपसे कि H two plus I two ये आपस में मिलकर क्या बनाएंगे, तो एच आई बनाते हैं, तो टू एच आई बना लेंगे। ठीक है ना, तो टू एच आई हो गया। अर्थात इसमें जो अभिकारक हैं कितने हैं, तो दो अभिकारक के अणु हैं एच टू के रूप में और आई टू के रूप में। यानी इस रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ दो हैं, एक हाइड्रोजन और एक क्या? आयोडीन। तो किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में जितने अणु आरंभिक पद में भाग लेते हैं वही अणुसंख्यता है। तो यहाँ पर अणुसंख्यता कितनी होगी? दो। तो इससे हम बोलेंगे द्विअणुक अभिक्रियाएं। कितने अणुक? द्विअणुक अभिक्रियाएं। स्टूडेंट जब एक अणु भाग लेता है यानी एक अणु अभिक्रिया संपन्न कराता है उसे एक अणुक अभिक्रिया कहते हैं, और जब दो अणु आपस में क्रिया करते हैं तो द्विअणुक। और इसी प्रकार यदि हम इसके जगह स्टूडेंट ऐसा ले लें तीन अणुक अभिक्रिया, जैसे F E C L three या F E C L three के दो अणु और student tin chloride S N C L two के एक अणु, तो ये बनाएगा F E C L two, ठीक है, और यहाँ दो आयरन है तो दो का मल्टीप्लाई, और ये S N C L four ये बनाता है। अब इसमें आप कहेंगे कि भैया आयरन जो क्लोराइड है F E C L three के कितने अणु हैं, तो दो अणु हैं, और टिन क्लोराइड के कितने अणु हैं, तो एक अणु, तो टोटल कितने हो गए, दो और एक तीन। तो ये कहलाया त्रिअणुक अभिक्रियाएं। मतलब जो अणुसंख्यता है अणुओं की संख्या के आधार पर परिभाषित होता है। किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में जितने अणु, किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में जितने अणु भाग ले रहे हैं स्टूडेंट, उसकी वो अणुसंख्यता कहलाती है। ओके, क्लियर है ना। रासायनिक अभिक्रिया भी आप देख लिए, जैसे इसमें एक अणु भाग लिया था तो एक अणु का अभिक्रिया कहलाएगा। इसमें स्टूडेंट दो अणु H2 और I2 तो द्वि अणु का अभिक्रिया कहला गई। और इस पे स्टूडेंट F E C L three के दो अणु और S N C L two के सिंगल, इन टोटल कितने अणु, तीन अणु भाग लिए, तो त्रिअणुक अभिक्रियाएं कहला गई। अब इसके बाद आपको अणुसंख्यता तो क्लियर हो गया ना, किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में अभिक्रिया संपन्न होने के लिए प्रारंभिक पद में जितने अणु भाग लेते हैं उसे कहते हैं अणुसंख्यता। यदि एक अणु भाग लेंगे तो एक अणुक अभिक्रियाएं, द्वि अणु भाग लेंगे तो द्वि अणुक अभिक्रियाएं, तीन अणु भाग लेंगे तो त्रिअणुक अभिक्रियाएं। ओके, जैसे स्टूडेंट मैं आपसे कह दूं ओजोन है, ये अपघटित होता है, ओ थ्री है, अपघटित होकर के ओ टू प्लस नवजात ऑक्सीजन बनाता है। इसमें कौन सा अभिक्रिया है, एक अणुक, द्वि अणुक या त्रिअणुक? तो आप सिंपल तरीके से बता सकते हैं एक अणु। क्यों? क्योंकि रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले अणु सिंगल है। तो इस प्रकार से अणुसंख्यता तो सिंपल है, है ना। तो स्टूडेंट आपको पता हो गया मॉलिक्यूलरिटी ऑफ रिएक्शन, मॉलिक्यूलरिटी मतलब अणुसंख्यता। ओके, तो भाई कई सारे बच्चे कहा करते हैं कि सर आप इंग्लिश भी थोड़ा सा टॉपिक बता दिया करें, तो अणुसंख्यता का होता है मॉलिक्यूलरिटी। ओके, क्या? मॉलिक्यूलरिटी। अभी मैंने यहाँ पर इंग्लिश नहीं लिखा, लेकिन नेक्स्ट वीडियो के साथ मैं कोशिश करूंगा कि साथ में लिख दिया करूं स्टूडेंट मॉलिक्यूलरिटी। तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं क्या, molecularity meaning, M O L E C U L A R I T Y. तो मॉलिक्यूलरिटी मतलब अणुसंख्यता, तो अभिक्रिया की अणुसंख्यता मतलब अणुओं की संख्या, सिंपल है ना यार। अणुसंख्यता का शाब्दिक अर्थ क्या होगा, अणुओं की संख्या, यानी किसी रासायनिक अभिक्रिया में जितने अणु भाग ले रहे हैं उसकी क्या कहलाएगी, अणुसंख्यता कहलाएगी। ओके, तो ये क्लियर हो गया। तो आपको प्यारे भाइयों हेडिंग भी डालना है और हेडिंग के करके तीनों लिखना है आपको, कौन कौन सा, जो अणुसंख्यता है तीन भागों में बांटा गया, और भी आगे हम ले सकते हैं चार भाग पांच भाग, लेकिन मुख्य रूप से स्टूडेंट पहला जो आपका परिभाषा देना है वो है एक अणुक अभिक्रिया का। क्या? एक अणुक अभिक्रिया। इसका हम क्या कहेंगे, एग्जाम्पल तो आपने देख ही लिया कि कहने का मतलब रासायनिक अभिक्रिया में जब केवल एक अणु भाग लेते हैं तो उसे एक अणुक अभिक्रिया कहते हैं। क्या बोलते हैं? एक अणुक। फिर द्विअणुक में क्या कहोगे आप? द्विअणुक, द्विअणुक अभिक्रिया लिखेंगे आप लोग कि ऐसी रासायनिक अभिक्रिया जिसमें भाग लेने वाले अणुओं की संख्या दो है, या ऐसी रासायनिक अभिक्रिया जिसमें अभिकारक के दो अणु भाग लेते हैं उसे द्विअणुक अभिक्रिया कहते हैं। ऐसी रासायनिक अभिक्रिया जिसमें अभिकारक के दो अणु भाग लेते हैं उसे हम द्विअणुक अभिक्रिया कहते हैं। त्रिअणुक अभिक्रिया में क्या कहेंगे स्टूडेंट? वही रासायनिक अभिक्रिया जिसमें अभिकारक के तीन अणु भाग लेते हैं, वही रासायनिक अभिक्रिया जिसमें अभिकारक के तीन अणु भाग लेते हैं उसे हम त्रिअणुक अभिक्रिया कहते हैं। और द्विअणुक में ऐसी रासायनिक अभिक्रिया जिसमें अभिकारक के द्विअणुक। तो आप लोग तीसरा भी हेडिंग डालेंगे और आप लोगों को पूरा परिभाषा लिख लेना है। त्रिअणुक, ऐसा नहीं, त्रिअणुक, ओके, त्रिअणुक अभिक्रिया, क्योंकि आप नोट्स बनाते चलेंगे, नोट्स बनाने में आपको लिखना पड़ेगा कि जो परिभाषाएं हैं विभिन्न अणुसंख्यता वाली अभिक्रियाएं हैं, तो एक अणुक अभिक्रिया, फिर द्विअणुक अभिक्रिया, फिर त्रिअणुक अभिक्रिया। सिंपल है। वही रासायनिक अभिक्रिया जिसमें केवल एक अणु अभिक्रिया में भाग लेते हैं, एक अणुक अभिक्रिया, और वही वही रासायनिक अभिक्रियाएं जिसमें अभिकारक के दो अणु भाग लेते हैं, द्विअणुक अभिक्रिया। एग्जाम्पल के तौर पर आप देख ही सकते हैं, ये द्विअणुक है, ये एक अणुक है। और ऐसी रासायनिक अभिक्रिया जिसमें अभिकारक के तीन अणु भाग लेते हैं, त्रिअणुक रासायनिक अभिक्रिया कहलाती है। ओके, चलिए तो अब बात कर लेते हैं स्टूडेंट अभिक्रिया की कोटि और अणुसंख्यता में अंतर। फटाफट चर्चा करेंगे, पांच अंतर आपको तैयार करना है स्टूडेंट, क्योंकि इसके पहले हमने अभिक्रिया की कोटि के बारे में समझाया था। अभिक्रिया की कोटि तो स्टूडेंट आप देख के कभी नहीं बता सकते हो, ये प्रायोगिक निर्धारण ही है। ओके, चलिए, अभिकारक के अणुओं की वह संख्या है जिसकी और जिनकी सांद्रता परिवर्तन से अभिक्रिया की दर निर्धारित होती है, अभिक्रिया की कोटि कहलाती है। कुल मिलाकर के स्टूडेंट जो अणुओं की संख्या वो तो अणुसंख्यता हो गई, लेकिन किसी अभिक्रिया को संपन्न कराने के लिए, किसी अभिक्रिया को संपन्न कराने के लिए जितने अणु की संख्या उपस्थिति होती है, प्रेजेंटेशन देता है, जो भी अणु भाग लेता है, उसे ही हम कहेंगे कोटि। कुल मिलाकर के कोटि में जितना भाग लिया वो तो अणुसंख्यता हो गया, लेकिन कितना अभिक्रिया की दर को निर्धारित कर रहा है वो अभिक्रिया की कोटि है। कोटि को देखकर नहीं बता, बता सकते किसी अभिक्रिया को, क्योंकि ये प्रायोगिक निर्धारण है। क्लियर है स्टूडेंट कि अभिक्रिया की कोटि किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में जो संपन्न होने वाला जो दर है स्टूडेंट, जिस दर से वो अभिक्रिया संपन्न हो रही है, उस दर के निर्धारण के लिए जितने अणु भाग ले रहे हैं जितने अणुओं की सांद्रता वहां पर क्रियाशील है उसे कहेंगे अभिक्रिया की कोटि। लेकिन स्टूडेंट अणुसंख्यता केवल डायरेक्ट जितने भाग ले रहे हैं, जैसे कि किसी लड़ाई में स्टूडेंट 25 लोग गए तो 25 के 25 पूरे के पूरे क्या हो गए, अणुसंख्यता हो गए। लेकिन 25 में 5 ही वहां पर फायरिंग करे, लड़ाई करे, तो फिर स्टूडेंट वो अभिक्रिया की कोटि हो गई। ओके, चीजें क्लियर है, कुछ समझ में आया कि जितना भाग लिए वो अणुसंख्यता, लेकिन जितना वाकई में अभिक्रिया की दर को प्रभावित किए, अभिक्रिया की दर का निर्धारण किए, उसे अभिक्रिया की कोटि कहते हैं। अभिक्रिया की कोटि जो है वो पूर्णांक, शून्य अथवा भिन्नात्मक। भिन्नात्मक जैसे एक से एक बटे तीन, मतलब डेढ़ कर दो तो एक से एक बटे तीन हो जाता है, एक से एक बटे दो, भिन्नात्मक भी हो सकता है। लेकिन जो अणुसंख्यता है वो भिन्नात्मक नहीं होता, सदैव पूर्णांक होता है। इसका मान दर नियम की सहायता से ज्ञात किया जाता है, दर नियम की सहायता से ज्ञात करते हैं, क्योंकि स्टूडेंट ये प्रायोगिक ही है, सैद्धांतिक नहीं बता सकते। यह अभिक्रिया की क्रिया विधि पर निर्भर करती है। अभिक्रिया को हमने देखा कितने अभिक्रिया में अणु भाग लेते हैं वो अणुसंख्यता कहलाती है। इसे हम प्रयोगों द्वारा ज्ञात करते हैं, केवल सैद्धांतिक पद है। सैद्धांतिक मतलब देख करके उसके सिद्धांत को बता दिया भैया कितने अभिक्रिया में अणु भाग ले रहे हैं। यह संपूर्ण अभिक्रिया संबंधित है, मतलब कितना अभिकारक उत्पाद में बदल रहा है, यानी हम अभिकारक को भी यहां पर नजर में रखेंगे और उत्पाद को भी। कितना अभिकारक में कमी हो रही है, कितना उत्पाद में वृद्धि हो रही है, यही अभिक्रिया की दर को निर्धारित कर, दर को निर्धारित करती है। और अभिक्रिया की दर से ही अभिक्रिया की कोटि का निर्धारण होता है। इसलिए संपूर्ण अभिक्रिया पर डिपेंड करता है कौन, अभिक्रिया की कोटि। लेकिन यह अभिक्रिया के किसी विशेष पद पर संबंधित होता है, मतलब अभिकारक के अणुओं पर कितने अणु भाग ले रहे हैं। सिंपल है ना, सब में यही निष्कर्ष निकलता है, कितने अणु भाग ले रहे हैं, यही उसका मेन निष्कर्ष है। अभिक्रिया की कोटि अभिकारक की सांद्रता और दर में संबंध दर्शाती है, जबकि अभिक्रिया की अणुसंख्यता अभिकारकों की सांद्रता और दर से किसी प्रकार का संबंध नहीं रखता, किसी प्रकार का संबंध नहीं दर्शाता। ओके स्टूडेंट, तो अभिक्रिया की कोटि वास्तव में क्या है, जो किसी अभिक्रिया के दर को क्या करे, निर्धारित करे, वो अभिक्रिया की कोटि है, जिसे हम देखकर नहीं बता सकते, समझ रहे हैं, जो कि सांद्रताओं को घातांकों के रूप में लिखा जाता है। गुल वर्ग एवं भाग्य का नियम आपने पढ़ा ना, समझ रहे हैं ना स्टूडेंट। ओके, तो अणुसंख्यता और अभिक्रिया की कोटि में जो डिफरेंस है वो भी आप लोगों ने कर लिया। और इसी प्रकार की वीडियो लगातार मैं लाता रहूंगा। प्लीज चैनल पे यदि नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। यदि आपको हैंड रिटन नोट्स लेना है तो छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास पर कॉन्टेक्ट करें। आपको हैंड रिटन नोट्स मात्र हंड्रेड रुपये में व्हाट्सएप पे दिया जाएगा। चलिए मिलते हैं इसी प्रकार के अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।